Good morning to all. आज का हमारा टॉपिक है ecology. Ecology को हम हिंदी में पारिस्थितिकी भी बोलते हैं। अब ecology है क्या, इसकी स्टडी हम करेंगे। Ecology is the study of inter relationships of living organism with their physical and biological environment. Ecology में हम स्टडी करते हैं जो हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनका अपने फिजिकल और बायोलॉजिकल एनवायरनमेंट के साथ कैसा इंटर, इंटर रिलेशनशिप है, इसकी स्टडी हम ecology में करते हैं। मतलब दो तरीके के फैक्टर्स होते हैं हमारे एनवायरनमेंट में, बायोटिक फैक्टर्स और एबायोटिक फैक्टर्स। तो बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स जो होते हैं, बायोटिक में आती हैं हमारी लिविंग ऑर्गेनिज्म और एबायोटिक में हमारा फिजिकल एनवायरनमेंट आता है। तो इनके बीच में आपन, आपस में कैसा इंटर रिलेशनशिप है, इसकी स्टडी हम ecology में करते हैं। आगे हम देखते हैं the term of ecology was derive from Greek language. जो ecology टर्म है वो ग्रीक लैंग्वेज से ड्राइव की गई है, ली गई है। आगे देखते हैं ecology टर्म दो वर्ड से मिलकर बनी है, ओइकोस और logos. Oikos means house, logos means study of. जहाँ ऑर्गेनिज्म रहते हैं उस निवास स्थान की स्टडी क्या कहलाती है हमारी ecology. अब ecology टर्म किसने दी थी, तो आगे देखते हैं। German biologist Ernst Haeckel coined the term of ecology 1869। Ernst Haeckel जो थे जर्मन बायोलॉजिस्ट, उन्होंने ecology टर्म को दिया था, पर उनको फादर ऑफ ecology नहीं कहा जाता है। अब फादर ऑफ ecology हम किसे कहते हैं, देखते हैं। Father of ecolo-, father of modern ecology U G N P Odum. U G N P Odum जो थे उनको हम मॉडर्न ecology का फादर कहते हैं। अब आगे देखते हैं, ecology को हमने दो टर्म में डिवाइड कर दिया है। पहली है हमारी ऑटो ecology, दूसरी हमारी सिन ecology. अब क्या होती है auto ecology? Auto ecology relationship of environment, environment का रिलेशनशिप किसके साथ? ऑर्गेनिज्म के साथ। एक ऑर्गेनिज्म के साथ एनवायरनमेंट का जो रिलेशनशिप है वो उसकी स्टडी हम किस में करते हैं? Auto ecology. ऑटो से मतलब है स्वतः होने वाली जो क्रियाएं हैं उनकी जो स्टडी हम करते हैं।
एक ऑर्गेनिज्म जैसे मैं, मेरा जो एनवायरनमेंट के साथ रिलेशनशिप है वो क्या कहलाएगा, उसकी स्टडी हम करेंगे ऑटो ecology में। अब नेक्स्ट देखते हैं सिन ecology. सिन ecology क्या है? रिलेशनशिप ऑफ एनवायरनमेंट किसके साथ रिलेशनशिप? कम्युनिटी के साथ। कम्युनिटी किससे बनती है? बहुत सारी स्पीशीज़ से मिलकर हमारी या बहुत सारी पॉपुलेशन से मिलकर हमारी कम्युनिटी बनती है। तो एक इंडिविजुअल के साथ जो रिलेशनशिप है वो ऑटो ecology में है, और जो पूरी कम्युनिटी के साथ जो एनवायरनमेंट का रिलेशनशिप है वो सिन ecology में। अब नेक्स्ट आगे हम देखते हैं, ecology को हमने चार पार्ट में डिवाइड कर दिया है। इंडिविजुअल, इंडिविजुअल एक बेसिक यूनिट है ecology की, जैसा हम पीछे पढ़ चुके हैं। इंडिविजुअल किसी एक पर्सन से मतलब है, एक ऑर्गेनिज्म से मतलब है। पॉपुलेशन, दो या तीन इंडिविजुअल आपस में मिलकर पॉपुलेशन बनाते हैं। बहुत सारे इंडिविजुअल अगर मिल जाएं तो वो ग्रुप हमारा पॉपुलेशन कहलाता है। आगे हम देखते हैं कम्युनिटी। बहुत सारी जब स्पीशीज़ एक साथ मिल जाती हैं तो वो कम्युनिटी में आती हैं, और बहुत सारे इकोसिस्टम से मिलकर हमारा बायोम्स बनता है, और बायोम से मिलकर हमारा बायोस्फीयर बनता है। अब बायोस्फीयर क्या है? बायोस्फीयर को हम जैव मंडल भी बोलते हैं। Biosphere is a life of zone of the earth, जहाँ पर लाइफ है उसको हम बायोस्फीयर कहते हैं। जैव मंडल भी इसको हम बोलते हैं। अब ये तीन पार्ट में डिवाइड करा गया है, एटमॉस्फेयर, लिथोस्फीयर और हाइड्रोस्फीयर। बायोस्फीयर इन तीनों से मिलकर बना है। बहुत सारे जो इकोसिस्टम है उनसे मिलकर हमारा बायोस्फीयर बनता है। एटमॉस्फेयर जो हमारा एयर वाला जो पार्ट होता है वो एटमॉस्फेयर में आता है, जहाँ पर बहुत सारी गैसेस होती हैं। लिथोस्फीयर हमारा अर्थ वाला जो पार्ट है, भाग है, जहाँ पर बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म मिलते हैं, वो हमारा लिथोस्फीयर में आ गया। हाइड्रोस्फीयर जो हमारा वाटर वाला पार्ट है वो हमारा हाइड्रोस्फीयर में आ गया। तो ecology में आज हमने यही पढ़ा।